नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले उस कंपनी का नाम है इंडिगो पेंट्स। इस पे पहले भी मैंने वीडियो बना चुका हूँ, पेंट सेक्टर की सारी कंपनी को एनालिसिस कर चुका हूँ। इस टाइम पे इस पे क्यों वीडियो बना रहा है? क्योंकि ये जो कंपनी का शेयर है वो इस टाइम पे इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है मेरी सोच समझ से कि अगर आप इस टाइम पे इस कंपनी को बाय करते हैं, चाहे जैसे एसआईपी मोड में एक मुफ्त पैसा से बाय करते हैं, तो आपको कितना बेनिफिट हो सकता है इस कंपनी में फ्यूचर में, वो हम सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे। लेकिन बाय, सेल, होल्ड ये सब आप अपने ड्यू डिलीजेंस से करेंगे। यहाँ पे कोई स्टॉक्स का रिकमेंडेशन नहीं है, केवल यहाँ पे आपको लर्निंग लेना है, समझना है, सीखना है, उसके बाद आप अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंडिगो पेंट्स के बारे में। पेंट सेक्टर की एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी फंडामेंटल के थ्रू हमको देखने को मिलती है। एम एस धोनी इसके ब्रांड एम्बेसडर है। अब ये कंपनी थोड़ी सी जो अदर कंपनी ASIAN PAINTS है या फिर बर्जर पेंट्स है, कंसाई नेरोलैक पेंट्स है, उससे थोड़ी महँगी मिलती है, क्योंकि इसकी क्वालिटी से ये समझौता कंपनी नहीं करता। एक अच्छी क्वालिटी वाला पेंट पब्लिक को सेल किया जा रहा है। अभी समझ में आता है कि अगर ये इसके प्रोडक्ट थोड़े से महँगे हैं तो क्या इसके प्रोडक्ट सेल होते हैं मार्केट में, क्या बिकते हैं कि नहीं बिकते हैं। तो इंडिगो पेंट्स के अगर हम फाइनेंशियल डाटा देखें और यहाँ पे हम डायरेक्टली आते हैं क्वार्टरली रिजल्ट को देखते हैं या आइए ईयरली रिजल्ट को देखते हैं। तो ईयरली रिजल्ट में एक समझ में आता है कि मार्च 2011 में कंपनी केवल 35 करोड़ का बिजनेस करती थी और इस 35 करोड़ के बिजनेस को इसने 10 टाइम्स ग्रो कर लिया। कहां तक? यानी 7 ईयर में 411 करोड़ का, यानी पे 10 टाइम्स का ग्रो देखने को मिल रहा है इस कंपनी में। 35 करोड़ से लगभग 350 करोड़, मतलब 400 करोड़ के ऊपर का। 1 करोड़ का सेल जो था वो यहां बढ़ के कितने करोड़ का हो गया है? 3 करोड़ का सेल हो गया। यानी जो 1 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, नेट प्रॉफिट 3 टाइम्स हुआ है और कंपनी का सेल्स 10 टाइम्स हुआ है। ठीक है, यहां तक तो चीजें समझ में आ रही है कि कंपनी में बहुत छोटी कंपनी है तो ग्रो भी बहुत तेजी से हुआ है। लेकिन 2018 से 2020 के बारे में या 2021 के बारे में बात करें तो 2018 से 2021 के टाइम पीरियड में कंपनी 400 करोड़ से 700 करोड़ की हो जाती है। यानी ढाई तीन साल में कंपनी में 80% का सेल्स में ग्रो देखने को मिलता है और नेट प्रॉफिट 3 करोड़ से 71 करोड़ हो जाता है, लगभग 24 टाइम्स हमको ग्रो देखने को मिलता है। तो यहां पे आप समझिएगा कि 10 साल में कंपनी केवल 3 गुना हुई, लेकिन आने वाले 3 सालों में कंपनी यहां से 24 टाइम्स ग्रो देखने को मिलता है इसके नेट प्रॉफिट में। सेल्स जो 400 करोड़ था यहां से बढ़ के 700 करोड़, और मार्च 2021 से अगर हम इस ट्रेलिंग 12 मंथ की बात करें, और देखिए अब ये जो डाटा निकल के आएगा, अगर हम यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो कंपनी 200-300 करोड़ का बिजनेस करती है, और अगर ये 200-300 करोड़ ट्रेलिंग 12 मंथ का यहाँ पे ऐड कर देंगे तो ये निकल के आएगा लगभग 1300 करोड़, 1200-1300 करोड़ के करीब आएगा।
तो पिछले दो साल में कंपनी डबल हो गई है। यहाँ पे पिछले तीन साल में कंपनी डबल हुई है, यहाँ पे कंपनी दो साल में डबल होते हुए देखने को मिली है। मैं कहता हूँ डबल नहीं हुई है, एट्टी परसेंट तो ग्रो हुआ है। तो अगर कोई पेंट सेक्टर की कंपनी दो साल ढाई साल में कंपनी अपने सेल्स को डबल कर ले रही है, नेट प्रॉफिट सत्तर से आप देखेंगे एक सौ अट्ठारह करोड़ का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से जो नेट प्रॉफिट है वो भी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा ग्रो हो गया, यानी डेढ़ सालों में। तो company huge expansion, huge growth आपको देखने को मिल रहा है। अगर इस कंपनी के रिजर्व देखें तो तीन करोड़ का रिजर्व बढ़ के छब्बीस करोड़ तीस करोड़ पाँच सालों में, मतलब चार सालों में होता है। फिर छब्बीस करोड़ पच्चीस करोड़ से चार गुना दो हज़ार उन्नीस तक पहुंच जाता है, यहाँ से फोर टाइम्स हो जाता है। और सौ करोड़ से अगर हम यहाँ पे मान के चले कि दो हज़ार बाईस आते हैं तो कितने साल हमको मिलता है, एक दो तीन चार, चार सालों में company six times revenue reserve क्या कर लेती है, ग्रो कर लेती है। तो कंपनी के पास छह सौ अड़तालीस करोड़ का रिजर्व है। क्या कंपनी के पास बोरोइंग है? बिल्कुल ना के बराबर है। कंपनी के पास केवल बारह करोड़ की बोरोइंग है, तो छह सौ अड़तालीस करोड़ के रिस्पेक्ट में बारह करोड़ की बोरोइंग कोई बोरोइंग नहीं होती है। तो एक तरीके से कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री कंपनी आप इसको बोल सकते हैं। तो पेंट सेक्टर की छोटी कंपनी है, इसका मार्केट कैप आप देखेंगे तो पाँच छः हज़ार करोड़ के करीब आता है। तो छः हज़ार के मार्केट कैप वाली कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। और वो क्या छः हज़ार करोड़ वाली कंपनी क्या पैसे जनरेट नहीं कर रही है? छः हज़ार करोड़ वाली कंपनी भी अच्छा खासा पैसे जनरेट कर रही है। सौ करोड़ से ऊपर का कंपनी का नेट प्रॉफिट है। सारा टैक्स देने के बाद, सब कुछ सैलरी देने के बाद कंपनी सौ करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती है। और उसको मार्केट कैप कितने का मिला है? छः हज़ार करोड़ की कंपनी को मार्केट कैप मिला हुआ है। दूसरी कंडीशन, अगर हम इस कंपनी का टेक्निकल कंडीशंस देखें तो टेक्निकल कंडीशंस में एक चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ से मैं टू हंड्रेड डी एम में हटा देता हूँ। सबसे पहले मैं इसके चार्ट को देखता हूँ, चार्ट को समझने की कोशिश करता हूँ कि इस कंपनी का प्राइस जब आईपीओ आया था, आईपीओ के बाद इतना तेजी से ग्रो हुआ और ग्रो होने के बाद अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे तो इसमें अच्छा खासा ग्रो होने के बाद कंपनी का शेयर प्राइस तैंतीस सौ के करीब चला गया। अब तैंतीस सौ के पास में जाने के बाद कंपनी में डिस्काउंट आता है, कंपनी नीचे आती है क्योंकि इसका वैल्यूएशन हाई होता है। क्यों कंपनी नीचे आती है? क्योंकि देखिए ये टाइम पीरियड अगर आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये टाइम पीरियड कब का है, तो फरवरी दो हज़ार इक्कीस का है। फेब दो हज़ार इक्कीस के बाद आप देखेंगे पूरे के पूरे शेयर मार्केट में गिरावट आ, आता है। जो निफ्टी फिफ्टी है, सेंसेक्स है हमारा नीचे गिरता है, उसी के हिसाब से हर पेंट सेक्टर भी नीचे गिरता है। पेंट सेक्टर, पेंट बनता किससे? क्रूड ऑयल से। तो क्रूड ऑयल महंगा हो जाता है, जिसकी वजह से इस कंपनी में, इस कंपनी क्या हर एक कंपनी में, चाहे जो भी कंपनी रही होगी, जैसे आप यहाँ पे बड़ी छोटी बहुत छोटी कंपनी देख रहे हैं इंडिगो पेंट्स। अगर हम यहाँ पे आपको दूसरी पेंट सेक्टर दिखाएं, जैसे सबसे बर्जर पेंट अब दिखाएं, बर्जर पेंट का डाटा निकल के आया है अभी हाल ही में, तो मैं आपको बर्जर पेंट ओपन करके दिखाता हूँ। तो बर्जर पेंट का अगर आप यहाँ पे गिरावट देखेंगे तो आप यहाँ पे देखिए टाइम कब का निकल के आ रहा है, सेम वही 21 का टाइम पीरियड है और 21 के टाइम पीरियड के बाद क्या कंपनी नहीं गिरी? गिरी। 21 के टाइम पीरियड के बाद कंपनी गिरी और ये भी 50-60% का गिरावट देखने को मिला, जबकि Berger paint second largest paint company है। छोड़िए, मैं आपको ASIAN PAINTS दिखाता हूं, आप समझेंगे इस चीज़ को। अगर हम ASIAN PAINTS देखते हैं तो क्या ASIAN PAINTS मार्च 2021 के बाद नहीं गिरा? तो मार्च 2021 के डाटा के बाद अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे, मार्च 2021 के बाद यहाँ पे 21 वाला डाटा आता तो ASIAN PAINTS भी यहाँ से 20% 30% की गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे छोटा करके हम आपको दिखाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये वाला जो डाटा था यहाँ से कंपनी 18% 20% नीचे देखने को मिल, मिल रही है। तो ये बहुत बड़ी कंपनी है, इस कंपनी का मार्केट कैप 3 लाख करोड़ है। आप समझिएगा, कंपनी का मार्केट कैप 3 लाख करोड़ है। अगर हम यहाँ पे बर्जर पेंट देखें, यहाँ पे हम बर्जर पेंट देखें तो बर्जर पेंट का मार्केट कैप कितना है, आप यहाँ पे बर्जर पेंट देखें तो बर्जर पेंट का मार्केट कैप है इकसठ हज़ार करोड़। तो कंपनी इकसठ हज़ार करोड़ वाली कंपनी भी 50% डिस्काउंट पे मिल रही थी और 3 लाख करोड़ की कंपनी भी 20 से 25% के डिस्काउंट पे चली गई थी। तो वो सब ग्रो तो होंगे ही होंगे। सेम ही कंडीशन में अगर हम इंडिगो पेंट्स देखें यहाँ पे, तो इंडिगो पेंट्स में भी गिरावट है और वो गिरावट कितना है यहाँ पे हम लोग देखें तो यहाँ टॉप से अगर हम बॉटम तक आए तो वो गिरावट निकल के आता है 70% का और लगभग 2.5 साल का टाइम पीरियड यहाँ निकल के आता है, 2 साल से ऊपर का टाइम पीरियड 776 डेज का टाइम पीरियड निकल के आता है। इस दिन, इतने दिनों में कंपनी 70% नीचे गिर जाती है, लेकिन क्या रिकवरी नहीं होता है? हाँ, यहाँ पे बॉटम बनता है और ये जो बॉटम बनने के बाद इस कंपनी में ग्रो होना स्टार्ट होता है। अब किसी के दिमाग में आएगा कि सर ठीक है कंपनी में ग्रो हो रहा है, ये फिर से नीचे जा सकता है, तो मैं आपको यहाँ पे 200 DMA का चार्ट लगा के दिखाता हूँ। अब यहाँ पे मैं मूविंग एवरेज में 200 DMA का चार्ट लगाया। ये कंपनी जब से लिस्ट हुई है, आप नोटिस करिएगा, ये कंपनी ऑलवेज 200 DMA के नीचे चल रही थी और फर्स्ट टाइम कंपनी 200 DMA को ब्रेक करती है। यहाँ पे आप नोटिस करिए कि कंपनी यहाँ पे लगातार 200 DMA को अभी इस, अ, रेंज में ब्रेक करते हुए ग्रीन कैंडल से दिखाई जा रही है। आज के टाइम पीरियड में, टुडे, आज का जो शेयर प्राइस है उसके हिसाब से कंपनी 200 DMA को ब्रेक करता है। अगर कोई कंपनी 200 DMA को ब्रेक करता है तो इसमें बुलिश के चांसेस होते हैं। अब जरा इंडिकेटर में हम वॉल्यूम के साथ देखते हैं तो एक वॉल्यूम निकल के आएगा, ये चीज आप नोटिस करिएगा। तो इस कंपनी का अगर हम पूरा वॉल्यूम का डाटा देखें आप समझिएगा, इस कंपनी में हम पूरा वॉल्यूम्स का डाटा देखें तो सबसे बड़ी वॉल्यूम्स कब आई हुई है, तो सबसे बड़ी वॉल्यूम्स आई हुई है ये वाला। क्या इतनी बड़ी वॉल्यूम्स कभी भी आई हुई है इस कंपनी में जब से ये कंपनी लिस्ट हुआ है? तो आपको ये समझ में आएगा कि इतनी बड़ी वॉल्यूम्स कभी भी इस कंपनी में आते हुए देखने को नहीं मिला है। अगर हम इस वॉल्यूम्स को थोड़ा और ब्रॉड कर दे, आपको समझाए, तो ये वॉल्यूम्स, जो ये वॉल्यूम्स का डाटा आप देख रहे हैं और किस रेंज पे इसको बाई किया गया है, आप इस रेंज को निकाल के देखेंगे तो ह्यूज वॉल्यूम के साथ इसको बाई किया गया है और ये रेंज निकल के आता है एक हज़ार नवासी का। तो एक हज़ार नवासी के रेट पे प्रमोटर्स के द्वारा, मेरे को लगता है बड़े-बड़े हैंड्स के द्वारा इस कंपनी को बाई किया गया है, क्योंकि उनको लगा कि ये कंपनी में बॉटम बन चुका है, नीचे के लेवल पे खरीदा जा चुका है और ह्यूज वॉल्यूम के साथ इस कंपनी को ऊपर की तरफ ले जाया जा रहा है। और कंपनी ने 200 DMA को यहाँ पे फर्स्ट टाइम ब्रेक किया है। यहाँ पे हम आपको इस चार्ट को ऐसे भी दिखा सकते हैं कि आप देखिए इस चार्ट को, ये चार्ट है इस कंपनी का स्क्रीनर पे, और यहाँ पे हम चार्ट देखें तो क्या कंपनी ने 200 DMA को ब्रेक किया था? बिल्कुल नहीं ब्रेक किया था, लेकिन फर्स्ट टाइम कंपनी ने 200 DMA को यहाँ पे ब्रेक करते हुए देखने को मिल रहा है। एक चीज और नोटिस करिए, क्या इतना बड़ा वॉल्यूम्स कंपनी में आया था? ये चलो कैंडल आप देख रहे हैं, ये वाली कैंडल आप यहाँ पे नोटिस करिए, क्या इतना बड़ा वॉल्यूम्स कभी भी कंपनी में आया था? नहीं। तो इतने बड़े वॉल्यूम्स के साथ इस रेंज पे कौन खरीद रहा है इस कंपनी के शेयर्स को? केवल और केवल बड़े हैंड के लोग खरीद रहे हैं, जब कंपनी में 60-70% का गिरावट हो चुका है। फंडामेंटल फुल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। अगर हम इसके, अ, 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 यहाँ पे हम चार्ट में समझ रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस वाली कंडीशन समझ रहे हैं कि कंपनी 1000 करोड़ से ऊपर का सेल्स करना स्टार्ट कर दी है और जब से कंपनी गिर रही है, अगर हम यहाँ पे रेंज देखें कि इंडिगो पेंट्स का टाइम पीरियड क्या है गिरने का, तो वहाँ पे हमें टाइम पीरियड निकल के आता है फरवरी 2021 का। तो फरवरी 2000 यानी पिछले 2 साल से कंपनी गिर रही है। क्या 2 साल में इसके डाटा चेंज नहीं हुए क्या? क्या इसके फंडामेंटल स्ट्रांग नहीं हुए क्या? तो अगर हम यहाँ पे 2 साल के डाटा को देखें और ईयरली प्रॉफिट, अ, कंडीशंस में देखें तो कंपनी 600 से 700 करोड़ का बिजनेस करती थी और जैसे ही आप मार्च क्वार्टर का रिजल्ट आते हुए देखेंगे, ये 1000 करोड़ से आपको 1200 करोड़ का सेल्स देखने को मिलेगा। तो कंपनी पिछले डेढ़ दो सालों में सेल्स डबल हो गया है। अब नेट प्रॉफिट की बात करें तो जो 48 करोड़ से 50 करोड़ का नेट प्रॉफिट था वो 50 से बढ़ के 118 करोड़, और यहाँ पे जैसे ही डाटा आएगा तो आपको 120 करोड़ भी देखने को मिलेगा। तो 2.5 गुना इसका नेट प्रॉफिट बढ़ गया है, डबल इसके सेल्स हो गए। लेकिन शेयर प्राइस, शेयर प्राइस जिस रेट में होना चाहिए वहां से डबल होना चाहिए, लेकिन उस रेट से नीचे गिर के 60-70% के डिस्काउंट पे आपको देखने को अभी भी मिल रहा है। अगर हम यहां से डिस्काउंट पीरियड निकालें कि प्रेजेंट टाइम में कंपनी किस डिस्काउंट रेट पे मिल रही है, तो आपको देखने को मिलेगा कि इस कंपनी का जो डिस्काउंट रेट निकल के आ रहा है, अभी भी कंपनी 60% के डिस्काउंट पे देखने को मिल रही है। ये फुल्ली मेरे तरीके से, मेरे ड्यू डिलीजेंस से लगता है कि इस कंपनी में बॉटम ये वाला रेंज बन चुका है और कंपनी यू टर्न लेते हुए राउंडिंग बॉटम पैटर्न के थ्रू ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है। कंपनी ने 200 DMA को भी ब्रेक किया है, ये भी एक पॉजिटिव साइन आप कह सकते हैं कि अगर इस कंपनी ऊपर जाती है तो यहाँ से अपने टॉप को जनरेट करेगी ही करेगी और अपने टॉप को वो जनरेट, मैं कहता हूँ कि वो पूरे एक साल का टाइम पीरियड ले लेती है तो भी कंपनी आपको 150% का रिटर्न जनरेट करके इस, अ, समय अगर आप इसे बाई करते हैं तो 150% का रिटर्न आपको देखने को इंडिगो पेंट्स में यहाँ पे मिल सकता है। तो केवल वो टॉप को ही जनरेट करेगी ऐसा नहीं है, वो अपने टॉप को भी ब्रेक करेगी और वहाँ से भी 50% 60% जाने के चांसेस होंगे। क्यों? उसके पीछे की रीज़न है कि देखिए इंडिगो पेंट बहुत छोटी कंपनी है, केवल अभी 6000 करोड़ की कंपनी है। कंपनी 1000 करोड़ का सेल्स भी जनरेट करने लगी है और उस रेट में कंपनी 100 करोड़ का नेट प्रॉफिट भी जनरेट कर रही है। 1 करोड़ से 100 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया पिछले 10 सालों में। तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रो होते हुए देखने को मिल रही है। अब कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन क्या रोज खराब है? नहीं, 18% का रोज है। क्या आरओई कंपनी का खराब है? बिल्कुल नहीं, 13% की कंपनी की आरओई है। कंपनी का डेट है क्या? कंपनी के पास बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया जिसकी वजह से डूब जाएगी? बिल्कुल नहीं। कंपनी के पास डेट तो 9 के बराबर, 10-11 करोड़ का डेट क्या कहलाएगा डेट में, जब कंपनी 100 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करते हुए देखने को मिल रही है। क्या कंपनी पैसा इन्वेस्ट नहीं कर रही है कैपिटल वर्किंग प्रोग्रेस में? बिल्कुल कर रही है। 175 करोड़ कंपनी ने इन्वेस्ट किया है। कंपनी का 200 DMA में कितना था? 1304, और अभी कंपनी का प्राइस है 1332, और आज भी टू ढाई परसेंट कंपनी ऊपर देखने को मिल रही है। तो एक तरीके से ये कंपनी बॉटम बनाने के बाद ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है। ऐसी कंपनी आपको फ्यूचर में अच्छा खासा पैसा भी बना के दे सकती है, क्योंकि मैं मान लेता हूं कि ये कंपनी आज अभी 6000 करोड़ का है, आगे तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी जिस हिसाब से इसका फंडामेंटल है। और पेंट, क्या पेंट यूज नहीं होगा? बिल्कुल यूज होगा, हर पेंट सेक्टर यूज होगा भाई, चाहे घर पेंट करना हो, रोड पेंट करना हो, बसेस पेंट करने हो, चाहे हॉस्पिटल्स पेंट करना हो, तो हर पेंट सेक्टर तो यूज होगा। क्या सभी लोग एशियन पेंट यूज करेंगे? बिल्कुल नहीं। ज-, जो नए नए पेंट सेक्टर आ रहे हैं वो भी यूज होंगे, इंडिगो पेंट्स भी यूज होगा। अगर इंडिगो पेंट्स 6000 करोड़ से 60,000 करोड़ तक बढ़ सकता है, 60,000 करोड़ से जो बर्जर पेंट का वैल्यूएशन है यहाँ से 1 लाख करोड़ 3 लाख करोड़ का हो सकता है, तो कितने चांसेस है बढ़ने के, कितना विस्तार होने का, ग्रोथ होने का इस, इस सेक्टर में चांस है, वो आप समझ सकते हैं कि एक समुद्र की ये छोटी सी मछली है जो अगर बढ़ेगी तो बढ़ के वेल जैसी बड़ी मछली हो सकती है। और अगर इतना ग्रोथ होता है तो ये कंपनी का स्टॉक प्राइस आप, अ, मतलब ये कंपनी आपको 1 2 3% नहीं, आपको 100%, 200%, 1000% का भी रिटर्न जनरेट करके दे सकती है, जिस हिसाब से कंपनी का बिजनेस और अभी तक कंपनी जैसा बिजनेस करते हुए आ रही है। क्या प्रमोटर सारा माल बेच दिए क्या? अगर हम देखें तो 54% की मार्च 2021 में, अ, कंपनी के पास, अ, प्रमोटर्स होल्डिंग थी, आज भी 53% है। 10% होल्डिंग एफ आईज के हाथ में थी, वो 8% है। 3% डी आईज के हाथ में थी, वो 3% है। 32% पब्लिक के हाथ में थी, जो कि 32-33% आज भी है। और उस 32-33 में से 13% और 12% यानी लगभग 25% से 26% की हिस्सेदारी इन दोनों लोगों के हाथों में है, सिकोविया कैपिटल इन्वेस्टमेंट के और S C I, S C I investment fund के हाथों में है। तो यहाँ से हम 25% निकाल देते हैं तो कितना निकल के आता है, 8% 9% की होल्डिंग केवल और केवल रिटेलर के हाथ में है। तो इतनी स्ट्रांग कंपनी जो फ्यूचर की मल्टी बैगर हो सकती है, इसका फंडामेंटल स्ट्रांग है, टेक्निकल कंडीशंस में भी कंपनी राउंडिंग बॉटम पैटर्न के थ्रू ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है। अगर हम यहाँ पे मंथली कैंडल चार्ट लगाए तो आपको एक चीज़ समझ में आएगा। इस मंथली कैंडल चार्ट को आप ध्यान से देखिए और समझिए जरा। पिछले कुछ महीने से, कितने महीने से, पिछले 3 महीने का अगर आप चार्ट देखेंगे तो जो लोअर हाई, जैसे मतलब अभी चार्ट देखिए तो जो भी बन रहा था उसके नीचे बनता जा रहा था, हर रेड कैंडल उसके नीचे बनता जा रहा है। आप समझिएगा यहाँ पे ग्रीन कैंडल था लेकिन फॉल्स ब्रेकआउट था, फिर लगातार नीचे गिरने लगा। लेकिन यहाँ से पिछले 3 कैंडल्स को देखिए और ये पिछले के 3 कैंडल्स इस, इस वाली जो मंथ का गिरावट था, ये वाले मंथ की गिरावट को ब्रेक किए, दूसरा वाला जो मंथ का गिरावट था उसको भी कंपनी ने ब्रेक कर दिया है। ये वाला गिरावट जो था इसको भी कंपनी ने आप देखेंगे ब्रेक कर दिया। तो पिछले 3 महीने में उससे पहले के 2 महीने का जो गिरावट था उसको कंपनी ने ब्रेक किया है और एक लार्ज वैल्यू के साथ ब्रेक किया है, एक लार्ज वैल्यूएशन के साथ वैल्यू कंपनी ने ब्रेक किया, लार्ज वॉल्यूम के साथ कंपनी ने ब्रेक किया। तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी फुल्ली तरीके से राउंड बॉटम पैटर्न के थ्रू, चाहे आप मंथली कैंडल देखें चाहे आप यहाँ पे वीकली कैंडल देखें, हर कैंडल में आपको एक चीज़ नोटिस करने को मिलेगा कि अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ कंपनी ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगी। और जब अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ कंपनी ऊपर जाती है और कंपनी अपने 200 DMA को भी ब्रेक कर दी है, जो कि एक बहुत पॉजिटिव साइन है, तो मैं मेरे हिसाब से ये कंपनी आपको अब यहाँ से रुकने वाली नहीं है और ये आपको लगभग आप यहाँ पे टॉप पर जान जाते हुए आपको देखने को मिलेगी और यहाँ से 200, 300, 400% का रिटर्न भी जनरेट करके ये कंपनी आपको दे सकती है, ऐसा मेरा ड्यू डिलीजेंस कहता है। तो ऐसी कंपनी में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप अपने पैसे के हिसाब से इन्वेस्ट करिए, अपनी सोच समझ के हिसाब से इन्वेस्ट करिए। मेरे हिसाब से इंडिगो पेंट इस टाइम पे बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है अच्छा पैसा बनाने के लिए, लेकिन ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपने ड्यू डिलीजेंस से आप किसी कंपनी को बाय या सेल कर सकते हैं। इसी तरह से अच्छी वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए और इस ग्रुप को आगे बढ़ाने में हेल्प करिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.